Britannia का मुनाफा और रेवेन्यू अनुमान से कम, जाने स्टॉक पर क्या है ब्रोकरेज की रणनीति। ब्रिटानिया पर मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट कॉल देकर इसका लक्ष्य बढ़ाकर पाँच हजार एक सौ चौरासी रुपये शेयर तय किया है। उनका कहना है कि मैनेजमेंट ग्रोथ आउटलुक पर सकारात्मक नजर आया। ब्रिटानिया डिस्ट्रीब्यूशन, इनोवेशन और प्रीमियमाइजेशन लीड ग्रोथ पर फोकस बढ़ा रही है। कंपनी का फोकस मार्जिन से अधिक टॉपलाइन ग्रोथ पर है। ब्रिटानिया ब्रिटानिया के तिमाही नतीजे चौथी तिमाही में मिले जुले रहे। इस दौरान कंपनी का रेवेन्यू और मुनाफा अनुमान से कम रहा, जबकि वॉल्यूम ग्रोथ भी महज एक परसेंट देखने को मिली, लेकिन मार्जिन ऑल टाइम हाई के करीब पहुंच गई। वहीं कंपनी की वॉल्यूम ग्रोथ एक परसेंट रही, जबकि इसके चार से पाँच परसेंट रहने का अनुमान था। एफ वाई तेईस में कंपनी के नॉन बिस्कुट पोर्टफोलियो में डेढ़ गुना ग्रोथ रही, जबकि एफ वाई चौबीस में मार्जिन एफ वाई तेईस के स्तर पर रहने का अनुमान है। कंपनी ने बहत्तर रुपये शेयर अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया है। अब स्टॉक पर कमाई के लिए निवेशकों की रणनीति क्या होनी चाहिए, इस पर जानिए ब्रोकरेज हाउसेज की राय। Brokerages on Britannia. MS on Britannia Morgan Stanley ने ब्रिटानिया पर ओवरवेट कॉल दी है। उन्होंने इसका लक्ष्य बढ़ाकर पाँच हजार एक सौ चौरासी रुपये शेयर तय किया है। उनका कहना है कि चौथी तिमाही के नतीजे मजबूत रहे। मैनेजमेंट ग्रोथ आउटलुक पर सकारात्मक नजर आया। कंपनी डिस्ट्रीब्यूशन, इनोवेशन और प्रीमियमाइजेशन लीड ग्रोथ पर फोकस बढ़ा रही है। मार्जिन से अधिक टॉपलाइन ग्रोथ पर फोकस करना आगे बढ़ने की प्रमुख रणनीति है। मैक्वरी ऑन ब्रिटानिया मैक्वायरी ने ब्रिटानिया पर न्यूट्रल कॉल दी है। इसके शेयर का लक्ष्य फोर दो सौ पचास शेयर तय किया है। उनका कहना है कि एफ वाई चौबीस की बिक्री वॉल्यूम बढ़ सकता और ये हाई सिंगल डिजिट लेवल के करीब होगी। क्यू चार मजबूत ग्रोस मार्जिन के बावजूद एफ वाई चौबीस पच्चीस ई पी एस को व्यापक रूप से मेंटेन रखा है। C L S A on Britannia C L S A ने ब्रिटानिया पर बिकवाली की रेटिंग दी है। उन्होंने इसका लक्ष्य चार हजार तीन सौ नब्बे रुपये शेयर तय किया है। पूर्व में बड़े पैमाने पर मूल्य आधारित वृद्धि देखने को मिली है। वित्त वर्ष 24 में ईपीएस ग्रोथ समकक्ष कंपनियों से कम रह सकती है। क्यू चार में आय में वृद्धि सुस्त रही, जबकि मार्जिन तिमाही आधार पर सपाट रहा। JP Morgan on Britannia JP Morgan ने ब्रिटानिया पर न्यूट्रल रेटिंग दी है। उन्होंने इसका लक्ष्य चार हजार नौ सौ बीस रुपये शेयर तय किया है। उनका कहना है कि ग्रोस मार्जिन डिलीवरी सकारात्मक रूप से जारी है। कंपनी को एफ वाई तेईस के स्तर पर एफ वाई चौबीस में एबिटडा रहने की उम्मीद है। उनका कहना है कि वित्त वर्ष 24 में मार्जिन क्रमिक रूप से 18 परसेंट तक हो सकता है।